हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम के चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यहाँ पे TATA POWER के साथ, ठीक है। बहुत सारे स्टॉक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, कुछ आपके डाउट्स भी है, उनको भी क्लियर करने की कोशिश करेंगे। सो TATA POWER की अगर हम बात करें 376 पे चलते हुए देखने को मिल रहा है। बीच में 413 ऑलमोस्ट एग्जैक्टली 13 तो नहीं कहता, 412.90 ऐसा कुछ तो था, बट 413 पे चल रहा था। उसके बाद हम कह सकते हैं 376 तक आते हुए देखने को मिल चुका है। मेजरली जो गिरावट होते हुए देखने को मिली कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर के बाद देखने को यहाँ पे मिली थी। वैसे तो नंबर देखा गया तो ठीक ठाक ही थे, एंड मेरा जो फोकस था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि रिन्यूएबल एनर्जी नंबर के ऊपर हम लोग का ज़्यादा फोकस रहना चाहिए, वो तो अच्छा ही परफॉर्मेंस देखने को मिला था। पर उसके बाद हम लोग को एक अच्छा खासा करेक्शन देखने को मिला, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड उसके बाद वापस हम लोग को निचले स्तर से थोड़ा दो तीन ट्रेडिंग सेशन में अच्छा खासा रिकवरी भी देखने को मिल चुका है। एनीवेज, सो TATA POWER की बात होती है तो आपको बताइए, जैसे अभी मैंने कहा कि रिन्यूएबल एनर्जी इसके ऊपर ज़्यादा फोकस यहाँ पे रखा जाता है, क्योंकि इन्होंने ही ये सेगमेंट में ही क्या कर दिया, TATA POWER के जो दिन है यहाँ पे बदल चुके हैं। सो जो इनका पुराना ओल्ड स्कूल बिजनेस है, कौन सा, पावर जनरेशन डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसमिशन, वो भी जारी है। एंड इसी से रिलेटेड भी अगर हम लोग बात करें तो कुछ अच्छी खासी खबरें यहाँ पे चलती रहती है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो आप देख सकते हैं TATA POWER to acquire Jalpura का जो हम लोग को पावर ट्रांसमिशन का जो प्रोजेक्ट देखने को यहाँ पे मिल रहा था, ठीक है, तो वो यहाँ पे हम लोग को आते हुए देखने को मिल रहा है 838 करोड़ का ये प्रोजेक्ट हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो उसी को यहाँ पे TATA POWER ने क्या किया, एक्वायर किया है। बट ये कौन सा प्रोजेक्ट है जो कि आप देख सकते हैं, पावर ट्रांसमिशन का, वही जो उनका पुराना business power generation distribution transmission, ठीक है। तो ये कुछ खबरें इससे रिलेटेड भी यहाँ पे आती रहती है। काफ़ी सारे लोग सवाल पूछ ही रहे थे, सर ये पावर जनरेशन डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसमिशन की खबरें नहीं आती क्या? डेफिनेटली आती है बहुत सारी, बट इन खबरों के चलते स्टॉक्स में जो मेजर रिएक्शन है, ठीक है, एक आध बार कभी आ सकता है, बार बार नहीं। बार बार आने के लिए तो रिन्यूएबल एनर्जी यही इनके लिए सबसे बड़ा मेजर रिएक्शन है, because ये जो पुराने जो बिजनेस है वहाँ पे सरकार बैठी हुई है, आपको पता ही है, ज़्यादा कुछ कमाने देती है नहीं, ठीक है। तो इस प्रकार के बीच बीच में खबरें यहाँ पे आती रहती हैं। तो जैसे ये अपडेट था जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए था कि Jalpura Khurja power transmission project TATA POWER ने यहाँ पे एक्वायर कर लिया है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो Adani ग्रुप की भी चर्चा यहाँ पे होती है। देन उसी के साथ साथ काफ़ी सारे लोगों के सवाल आते हैं, सर ये जो बीच में था ना Adani ग्रुप ने इतना बड़ा ये जो सोलार से रिलेटेड सेटअप करके रखा हुआ है, जो खबर भी आई थी कि स्पेस से भी दिखता है, तो उसका फ़ायदा कौन से कंपनी को यहाँ पे मिलेगा? तो उसका फ़ायदा अगर आपको चाहिए तो Adani Green, इस कंपनी को इसका डायरेक्ट फ़ायदा हम लोग को मिलते हुए देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी Adani ग्रुप ने क्या किया, अपने जितने भी बिजनेस है ना वो सब कुछ अलग-अलग करके रखे हुए हैं, ठीक है। Adani ग्रुप के आप देख सकते हो पावर वाला बिजनेस है, ग्रीन एनर्जी वाला बिजनेस यहाँ पे है, देन अगर देखा गया गैस का बिजनेस अलग है, देन ट्रांसमिशन, ठीक है, जो एनर्जी सॉल्यूशन बन गया वो अलग है। TATA POWER में सारे बिजनेस एक ही इसमें है, TATA POWER में ही है। बीच में ये भी खबर आई थी कि TATA POWER अपना ग्रीन एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी का बिजनेस अलग कर सकता है करके, ठीक है। अगर ऐसा अलग किया तो डेफिनेटली हम कह सकते हैं फिर TATA POWER की डिमांड भविष्य में कम हो सकती है, ठीक है। होगा नहीं होगा वी डोंट नो, वो तो देखना पड़ेगा, ठीक है। बट अभी तक तो कोई ऐसा ऑफिशियल खबर तो यहाँ पे है नहीं। बोला गया था कि आईपीओ लाएंगे करके, फिर उसके बाद वो खबर थी वो खबर ही रह गई। सो Adani Green को इस चीज़ का अच्छा खासा फायदा मिल सकता है। जो लोग ये सवाल पूछ रहे थे उन लोगों के लिए सवाल का जवाब है। देन अगर देखा गया तो आप देख सकते हो जिसकी हम लोग बातचीत कर रहे थे, कौन सा, कि Adani Green Energy ने यहाँ पे जो जनरेशन से रिलेटेड, ठीक है, कौन सा, from world's largest energy park in Gujarat, जो अभी मैंने आपको दिखाया, ठीक है, रिन्यूएबल एनर्जी की हम बात करें, सो इसी से रिलेटेड जनरेशन शुरुआत भी यहाँ पे हो चुकी है। पावर जनरेशन और क्या जनरेट करेंगे, सो इसी की शुरुआत यहाँ पे होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो डेफिनेटली Adani ग्रुप का इससे रिलेटेड जो टारगेट है वो काफ़ी बड़ा टारगेट हम लोग को देखने को मिल जाता है, ठीक है। एंड इसमें अगर देखा गया Adani Green, ठीक है, तो आप चेक कर सकते हो टॉप लेवल से, अ, कुछ हद तक बहुत अच्छा खासा रिकवर यहाँ पे हुआ है। हाँ, यहाँ तक आने के लिए और भी ज़्यादा टाइम लगेगा। इनके लिए सबसे बड़ा पड़ाव इलेक्शन ही है। एक बार इलेक्शन अगर सॉर्ट आउट अगर हो गया, ठीक है, एंड अभी की जो सरकार है वैसे अगर मेजोरिटी के साथ आ गई तो Adani ग्रुप में काफ़ी बड़ी हम लोग को रिकवरी देखने का, मतलब जो बचे कुचे भी स्टॉक है ना, जो अभी तक पुराने लेवल पे पहुँचे नहीं है, अच्छे खासे बाइंग के चलते शायद से वो भी थोड़े बहुत ऊपर यहाँ पे आ सकते हैं, ठीक है। तो इनके लिए ये एक इंपॉर्टेंट फेज यहाँ पे रहने वाला है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों तो Suzlon Energy, यस, इससे रिलेटेड भी काफ़ी सवाल यहाँ पे आते रहते हैं। सर Suzlon Energy अच्छा यहाँ पे कर रहा है, ठीक है, ऐसा ग्रीन एनर्जी अगर आप ये सेगमेंट को देखोगे तो हर कोई स्टॉक हम लोग को अच्छा ही करते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। ये मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं होता भाई, इसको खरीदो उसको बेचो करके, वो आपकी मर्जी, ठीक है। एंड ऐसी बात नहीं, देखो सुजलॉन ने कितना दिया पाँच साल में, सेवन एटी टू, पूरे पाँच साल, मतलब पूरा तो पाँच नहीं है, ये जो आखिरी का एक साल ही है जो अभी हम लोग एक डेढ़ साल देख रहे हैं उसी में वो भागा है सेवन एटी टू परसेंट। सो ऐसी कोई बात नहीं, हम लोगों ने दूसरे स्टॉक भी स्टडी किए थे जैसे कि ओरिएंट ग्रीन पावर, तो उसने भी उतना ही दिया सेवन एटी सिक्स परसेंट के रिटर्न से, ठीक है। तो ये मेजर चीज़ यहाँ पे होती है। ऐसी बात नहीं कि अगर आप किसी स्टॉक में नहीं जा रहे मतलब आप खाली बैठे हुए हैं, आपका पैसा दूसरे स्टॉक में लग जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आनी चाहिए। एंड सबसे खतरनाक तो KPI Green Energy, जैसे कि फर्स्ट टुडे में भी आपको बता दिया, इसने तो भाई मतलब तोड़ फोड़ भी शब्द कम रहेगा, इतने कमाल के रिटर्न दिए जो कि सपने में भी नहीं सोचा था। 400 करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी थी, अभी तो सीधा 6000 करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी बन गई, बोनस प्लेट तो अलग से, ठीक है। तो ये चीज़ें आपका खुद का एनालिसिस होना चाहिए सर, ये मैं बहुत बार आप लोगों को यहाँ पे कह चुका। आपको लगता है ना कोई स्टॉक अगर अच्छा कर रहा है, गो फॉर इट। अगर आपको डर लगता है तो जैसे मैंने कहा एस क्यू एस सी का फॉर्मूला, छोटी क्वांटिटी या फिर छोटी अमाउंट लगाओ, एक्सपेरिमेंट जब तक आप नहीं करोगे ना तब तक आप मार्केट में आगे नहीं बढ़ोगे। अगर आपको जेन्युइनली खुद से लगना मांगता है और उसके बाद एस क्यू एस ए, वरना बहुत सारे लोग क्या करते हैं रैंडमली खुद का स्टडी भी नहीं करते और इतना भयंकर पैसा डालते हैं कि मतलब आप कमेंट सेक्शन ही प-, पढ़ कर ही आपको डर लग जाएगा, ठीक है। ऐसे ऐसे कंपनी में जो नाइन्टी नाइन्टी परसेंट ऊपर से क्रैश है, जिसका कोई भवितव्य नहीं, उसमें भी किसी ने 5 लाख डाला है, किसी ने 10 लाख डाला है, कंपनी है क्या, क्या करती है, कुछ भी नहीं पता है। सो ऐसे ये जो चीज़ें चलती है ना दोस्तों, इसी चीज़ के चलते मतलब बोलते हैं ना कि बाद में मार्केट को नाम रखते हैं कि मार्केट ऐसा, मार्केट ख़राब नहीं है, आपको बाज़ार के बेसिक्स नियम ही नहीं पता है, ठीक है। पहले मार्केट को समझो, सीखो, उसके बाद खेलने का मज़ा ही अलग रहेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे दोस्तों तो Waaree Renewable, ठीक है, अभी ये भी स्टॉक काफ़ी सारे लोग क्यों कमेंट सेक्शन में पूछते हैं, बिकॉज एकदम धमाकेदार रिटर्न दिया ना, पाँच साल में आप गिन कर ही थक जाओगे, इकतीस हज़ार परसेंट के रिटर्न्स रोज भागता है, तो कितने सारे लोग इसको भी पकड़ने के लिए यहाँ पे चलते हैं। देखिए खरीदना नहीं खरीदना है वो आपकी मर्जी है, ठीक है। सो Waaree Renewable से रिलेटेड चलिए सबसे पहले तो जो अपडेट है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो, कौन सा कि वो जो एक्सपेक्ट यहाँ पे कर रहे हैं ऑर्डर से रिलेटेड अगर हम बात करें, क्योंकि सरकारी कंपनीज के ओर से ही बहुत सारे हम लोग को रिन्यूएबल एनर्जी को सरकार ने जो बढ़ावा दिया है, ठीक है, वो अगर सरकार बढ़ावा देना बंद कर देगी ना तो इन कंपनीज की हालत ख़राब हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि कैसा होता है ये सारे कॉस्टली चीज़ें होती है इनिशियल स्टेज पे, इनिशियल स्टेज पे। सो अगर आपको लोगों को वो, वो चीज़ें खरीदने से रिलेटेड मोटिवेट करना है, शिफ्ट होने से रिलेटेड मोटिवेट करना है, कुछ ना कुछ आपको इंसेंटिव देना पड़ेगा, कुछ तो आपको फ्री भी टाइप की चीज़ें देनी पड़ेगी, जैसे कि हम भी हम लोगों ने देख लिया तीन सौ यूनिट बिजली पर मंथ यहाँ पे फ्री मिलेगा अगर प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के तहत एक करोड़ जो स्कीम यहाँ पे रखी थी, तो ऐसा करना पड़ेगा तभी जाके होगा। तो इसलिए Waaree Renewable ने, ने भी यही कहा है कि और भी हम यहाँ पे कह सकते हैं आने वाले समय में सरकार के ओर से ऑर्डर्स यहाँ पे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं, सरकार की ओर से प्लस जो इंसेंटिव हम लोग को देखने को मिल रहे हैं वो भी देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। एंड प्लस अगर देखा गया तो ये भी जो सवाल यहाँ पे पूछा जाता है कि क्या Waaree Renewable की अगर हम बात करें क्या सोलर रूफटॉप में काम करते हैं, यस डेफिनेटली करता है। इनफैक्ट जब प्रधानमंत्री जी ने जब ट्वीट किया था, कब, बाईस जनवरी की मैं अगर बात करूँ तो राम मंदिर उद्घाटन जो था, तभी उन्होंने कहा था प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना जो उन्होंने लॉन्च की थी, वो ट्वीट आप आज भी जाके देख सकते हैं, वहाँ पे Waaree Renewable ने तो खुद ट्वीट किया था कि मतलब इससे उनको कैसे फ़ायदा होगा करके, एंड वेलकम भी किया था। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को ज़रूर, मतलब किसी कंपनी में अगर आप जा रहे हो तो इससे रिलेटेड आपको ज़रूर इन्फॉर्मेशन यहाँ पे होनी चाहिए। नेक्स्ट बात करेंगे SJVN, ठीक है, सरकारी कंपनियाँ जो यहाँ पे रहती है काफ़ी ज़्यादा फॉर्म में यहाँ पे चल रही है, ठीक है, पाँच साल में आप देख सकते हो चार सौ परसेंट के रिटर्न नजर आएंगे, सेम ऐसे ही है, इतने साल कुछ भी नहीं। एंड अभी सरकार का रुख बदल गया है, ठीक है, ये सारी कंपनी याद रखना दोस्तों, आप जितने भी किसी भी सरकारी कंपनी में जा रहे हो भाई, इलेक्शन का टाइम है, बस इतना ही आप लोगों ने दिमाग में यहाँ पे रखना है, ठीक है, एंड डिसीजन लेना है, ठीक है। काफ़ी सारे लोग कमेंट सेक्शन में लिखते भी है सर इलेक्शन का पीरियड है, अभी इतना इलेक्शन नज़दीक यहाँ पे आ रहा है, हम इलेक्शन के बाद ही निवेश करेंगे, चल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर महंगा हो गया कोई बात नहीं, महंगा खरीद लेना, ठीक है। तो ये हर किसी का अपना अपना एनालिसिस है भाई, अपने अपने हिसाब से आप यहाँ पे जा सकते हो। हो सकता है कुछ लोग ये कहें कि नहीं नहीं भाई, हमें तो लगता है कि कोई बात नहीं, मार्केट जो चाहता है वही पार्टी चुनकर आएगी, मेजोरिटी के साथ आएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो हम लोग रिस्क लेने के लिए रेडी है, ठीक है, तो आप ले सकते हो। हर किसी का अपना अपना एनालिसिस, मैं बार बार यहाँ पे कह रहा हूँ, कभी सही भी जाओगे गलत भी जाओगे, बट खुद का डिसीजन होना चाहिए, ठीक है। आप दूसरों को ब्लेम करके कोई यहाँ पे सुनने के लिए बैठा नहीं है दोस्तों, डेली बेसिस के ऊपर हर किसी को कोई ना कोई ब्लेम ही करता रहता है, उससे कुछ होना जाना है नहीं। आपका हार्ड अर्न मनी आप यहाँ पे दाव पे लगाते हो तो आपका खुद का ही डिसीजन यहाँ पे होना चाहिए। बाकी अगर बात करें SJVN की, ठीक है, बीच में अच्छा खासा गिरा था, अभी फिलहाल तो यहाँ पे SJVN Green Energy Limited, ठीक है, जो कि इसी के अंडर हम लोग को आते हुए देखने को मिल चुका है, तो उन्होंने टेंडर अनाउंस यहाँ पे किया है 1960 मेगावाट जो सोलर पीवी मॉडल सप्लाई है, जो अक्रॉस द इंडिया यहाँ पे करना है सप्लाई, तो उसी से रिलेटेड। तो इस प्रकार की सारी खबरें हम लोग को धीमे धीमे करके चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे IREDA, IREDA में फाइनली आखिर वो दिन हम लोग को आते हुए देखने को मिला, कौन सा, कि बहुत अच्छी तेज़ी चल रही थी अपर सर्किट वाली, फिर उसके बाद लोअर सर्किट भी ज़बरदस्त, फिर एक साथ किसी ने तो एकदम बड़ा माल उठा लिया, जो डील होते हुए देखने को मिली थी। मेजर जो चीज़ थी वो भाव एक सौ साठ रुपये पे उन्होंने खरीद लिया एंड उसके बाद वापस अपर सर्किट स्टार्ट हुआ एंड आज के दिन यहाँ पे ट्रेडिंग देखने को मिली। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है दोस्तों, ट्रेडिंग होना बहुत इंपॉर्टेंट है, तेज़ी मंदी होना, ठीक है, वरना पूरा बायर और पूरा सेलर उन्हीं में फाइट यहाँ पे चल रहा था एक तरफा। तो अभी हम यहाँ पे कह सकते हैं कि थोड़ा सा स्टॉक डिसेंट लेवल पे हम लोगों को रुकते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। इसका अर्थ ये नहीं कि वापस, अ, अ, upper circuit lower circuit start नहीं हो सकता, वो तो भाई बड़े प्लेयर जो डिसाइड करेंगे उस हिसाब से स्टॉक चलते हैं। किसी को लगा 400 करोड़ का माल खरीदना है, लग गया, अपर सर्किट वापस कौन से भाव के ऊपर है वो भी डिपेंड करता है। एंड अगर किसी को लगता है कि चलो भाई प्रॉफिट बुकिंग कर ले, अच्छा पैसा बन गया, बेच देते 200-300 करोड़ का माल, तो लोअर सर्किट स्टार्ट। तो ये चीज़ें चलती रहती है। मेजर जो क्रक्स होता है दोस्तों वो यही होता है कि कंपनी की काबिलियत, आपको कंपनी अच्छी लगनी चाहिए, ठीक है। अगर कंपनी डेफिनेटली अगर अच्छी होगी तो ये सारी चीज़ें एब्जॉर्ब हो जाती है। कोई भी शेयर का प्राइस ऐसा नहीं होता है, ठीक है, प्लस माइनस करते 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 ही वो ऊपर यहाँ पे जाता है। तो पोटेंशियल हम लोगों ने देखने को यहाँ पे आना चाहिए। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिए। मैं बस इतना ही वापस जाते जाते ये रिपीट करते ही रहूँगा। किसी भी गवर्नमेंट कंपनी में अगर आप जा रहे हो तो येस, वो इलेक्शन वाला पॉइंट दिमाग में रखकर ही आप लोगों ने डिसीजन यहाँ पे लेने, फिर जो भी आपको सही लगता है वो अपने आप हिसाब से आप आगे यहाँ पे बढ़ सकते हो। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।